खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाइए और हां, First India को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और अब बात तेरा विकास वर्सेस मेरा विकास की। दरअसल अपनी तीखी राजनीति के लिए मशहूर कोचिंग सिटी कोटा में अब विकास के कामों पर सियासी जंग छिड़ चुकी है। एक तरफ यू डी एच मंत्री shanti dhariwal अपने गृह नगर में एक साल में ही सैकड़ों करोड़ के मेगा प्रोजेक्ट मंजूर करा चुके हैं, तो अब धारीवाल से चुनावी समर में मात खा चुके BJP नेता Prahlad Gunjal कहते हैं कि धारीवाल हमारे मंजूर कराए गए बत्तीस करोड़ के प्रोजेक्ट को अपना बता रहे हैं। ये रिपोर्ट देखिए।
आमतौर पर नए कोटा में ही आने वाले विकास कार्यों के नए प्रोजेक्ट्स का तोहफा अब पुराने कोटा शहर को भी मिलेगा। इसी कड़ी में यू डी एच मंत्री धारीवाल ने पुराने कोटा के लिए पहली बार सी सी सड़कों के करोड़ों के प्रोजेक्ट को मंजूरी दी है, तो पूर्व विधायक Prahlad Gunjal ने इसे अपना प्रोजेक्ट बताने का प्रयास किया। तो यू डी एच मंत्री ने भी पूर्व विधायक से पूछ लिया कि प्रोजेक्ट आपका था तो उसे अप्रूव करवाने और पूरा करवाने से आपको रोका किसने था। धारीवाल ने कहा कि BJP के पूर्व विधायक तब तीस से पैंतीस करोड़ के हमारे कामों को अपना बताने की ओछी सियासत कर रहे हैं। कुल मिलाकर हम कोटा में पंद्रह सौ करोड़ के विकास कार्य करा रहे हैं, जिनमें से अधिकतर के तो टेंडर तक जारी हो चुके हैं।
Prahlad Gunjal का जो एक सौ बत्तीस करोड़ का पैकेज था, निन्यानवे करोड़ बहत्तर लाख यू I T का और बत्तीस करोड़ नगर निगम का, उसका बीस परसेंट काम भी पूरा नहीं हुआ था। आपने पूरा का पूरा रोक दिया।
भैया किसने रोका था? क्यों नहीं काम चालू करवाए, क्यों नहीं काम पूरे करवाए? कुल मिला करके आप कहते हो कि साहब हमने छत्तीस करोड़ रुपया मंजूर करवा दिया था, पैसा कहाँ है? कहाँ आया वो पैसा? जब पैसा नहीं आया तो काम भी कैसे होगा? और नहीं हुआ।
अपने विधानसभा क्षेत्र कोटा उत्तर के डडवाड़ा इलाके में पांच वार्डों के लिए छह करोड़ बारह लाख की सी सी सड़क का शिलान्यास करते हुए धारीवाल ने मंच से निन्यानवे करोड़ के विवादित नाली पटान के कामों का भी जिक्र किया। ये काम विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लगने से ऐन पहले विवादित तरीके से नदी पार की अप्रूव्ड नॉन अप्रूव्ड कॉलोनियों में कराए गए थे। यू डी एच मंत्री ने कहा कि ये काम इतने घटिया थे कि एक बरसात में ही करोड़ों की सड़क बह गई और इस काम को करवाने वाले सभी नौ ठेकेदार ए सी बी जांच के लपेटे में हैं। धारीवाल ने इस दौरान गुंजल की तरफ इशारा करते हुए कहा कि ठेकेदार जब भ्रष्टाचार के पैसे की बंदरबांट ए सी बी को बताएंगे तो पूर्व विधायक सोचें फिर क्या होगा।
बिल का पेमेंट नहीं होता दिखा तो उसने काम बंद कर दिया और इधर ए सी बी वालों ने छापा डाल दिया। नौ के नौ ठेकेदार आज ए सी बी में फंसे हुए हैं और आगे जाकर के वो क्या बयान देंगे? पूर्व पूर्व विधायक महोदय जरा सोच लो।
कितना कहाँ गया और कितना कहाँ गया पैसा, ये पता लगेगा।
डडवाड़ा की सभा में धारीवाल ने कोटा के जेके लोन अस्पताल में नवजातों की मौत को लेकर भी बयान दिया और इस पूरे मामले में BJP पर ओछी सियासत करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि पोती की शादी के चलते उन्हें अब अस्पताल का दौरा करने का मौका मिल पाया है। इसके बाद धारीवाल केंद्र सरकार पर जमकर बरसे और बाढ़ पीड़ितों को राज्य सरकार के स्तर पर मुआवजा देने की बात कही। कोटा से भंवर चारण, first India news.
और अब रुक करते हैं।